एल्वेड साइस प्रांग तो सौल करते हैं, question करते है what is the least number which leaves a remainder 3 when divided by any of the numbers 5, 6 or 8 but leaves 0 remainder when it is divided by 9. क्या कह रहा है कि हमें least number बताना है जो remainder देता है 3 जब किसी भी number 5, 6 या 8 में से किसी भी number से अगर divide करते हैं उस least number को तो हमें remainder क्या मिलता है हर case में 3 remainder मिलता है लेकिन हमें कोई remainder मिलता है कुछ भी remainder मिलता है completely divisible हो जाता है जब उसे हम 9 से divide करते हैं तो इस case में सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो divisor है 5, 6 और 8 इसका हम LCM निकाल नेंगे, LCM निकाल रहे हम किसका, 5, 6 और 8 का, जो निकाल के आता है कितना, 5 और 6, 8 का LCM, 120, ठीक है, अब according to condition क्या है, कि 120 जो है, 5, 6 और 8 या 8 से डिवाइड होने पर remainder कितना दे रहा है, 3 remainder दे रहा है, तो ऐसी कौनजी value हो सकती है, 120K प्लस 3, ऐसी value हो सकती है, जो 5 से, 6 से, या 8 से डिवाइड होने पर कितना remainder देगी, 3 remainder देगी, यह हमें question में दिया हुआ है, अब हमें क्या चाहिए, कि लेकिन हमें जो number चाहिए, वो कौन सा number चाहिए, वो यह ऐसा हमें K की value चाहिए, जो इस पूरे number को completely डिवाइड करते किस से, 9 से, तो K को अगर हम 2 रखते हैं, तो 120 इंटू 2 प्लस 3, कितना आ जाएगा, 240 प्लस 3, it means 243, 243 वो value है, जब हम उसको 9 से डिवाइड करते हैं, त वो completely divide हो जाती, it means remainder 0 देती है, तो इस case में जो answer आने वाला है, वो क्या आने वाला है, option 4, 243, इस question का सही answer.